गाइस, अगर आप लोग भी वीडियो शूट करते हो और वीडियो शूट करने के लिए एक अच्छा अफोर्डेबल जो है वो फ्लूइड हेड वाला वीडियो tripod ढूंढ रहे हो तो आज की वीडियो जो है वो आप लोगों के लिए मैंने रिकॉर्ड करी है। सो, इन दिनों में video tripods ऑफकोर्स आप अगर मार्केट में लेने चाहोगे तो आपको काफ़ी एक्सपेंसिव भी ऑप्शंस देखने को मिलते हैं और काफ़ी चीप ऑप्शन भी देखने को मिलते हैं। अगर आप एक अच्छी क्वालिटी का बजट फ्रेंडली tripod देख रहे हो तो मैं अभी इन दिनों में जो यूज़ करना स्टार्ट किया है काफ़ी अफोर्डेबल, बहुत अच्छा, एक काफ़ी हाई पेलोड कैपेसिटी वाला tripod है जिसका नाम है डिजिटेक
D P T R seven zero six zero B D.
ये एक वीडियो फ्लूइड हेड tripod है और काफ़ी पावरफुल स्ट्रॉन्ग tripod है। सबसे अच्छी बात इस tripod की ये है कि जब आप इसे परचेज़ करोगे ये hardly around seven thousand rupees का कॉस्ट करता है, which is kind of very very affordable. और जो इसकी बिल्ड क्वालिटी है उसमें भी आपको किसी भी टाइप का कॉम्प्रोमाइज़ नहीं देखने को मिलता है। इसकी जो लॉन्ग लेंथ हाइट है, जब आप इसको पूरा ओपन करेंगे तो ये सिक्स फीट्स तक जा सकता है, जो कि as of now video shooting के टाइम पे I think इतनी हाइट बहुत बारी यूज़ आती है जब आप ओवर the top shots लेने की कोशिश करते हो ड्यूरिंग दी your shoots. और सबसे अच्छी बात यह है कि ये ट्वेंटी के जी तक का पेलोड ले सकता है। जो इसमें फ्लूइड हेड आपको मिलता है फिफ्टी एट एम एम का फ्लूइड हेड है, काफ़ी अच्छा सॉलिड हेड है, पूरा मेटल का बना हुआ है और काफ़ी अच्छी पैनिंग, काफ़ी स्मूथ पैनिंग बेसिकली, और काफ़ी स्मूथ टिल्ट आपको जो है इस tripod का आपको को देखने को मिलेगा। अब ये जो tripod है ये वीडियो प्रोडक्शन के लिए बहुत अच्छे से डिज़ाइन किया गया है। अगर आप स्पेशली Camcorders के लिए कोई अच्छा tripod ढूंढ रहे हो, लाइक अगर आप एन एक्स हंड्रेड, टू हंड्रेड चलाते हो या फिर आप इस टाइप से एफ एक्स थर्टी या कोई सिनेमा कैमरा ओन करते हो या कोई वीडियो और कैमरा ओन करते हो और स्मूथ वीडियोज़ इस टाइप के पैनिंग टिल्टिंग स्मूथ लेना चाहते हो तो that you can actually do it using this affordable tripod. इस tripod में आपको मैनफ्रोटो की स्टैंडर्ड प्लेट देखने को मिलती है और साथ साथ में इसमें आपको जो है वो फ्लूइड के स्पीड को, जो कि पैनिंग और टिल्टिंग की स्पीड है, उसको, उसकी स्मूथनेस को भी कंट्रोल करने का पूरा ऑप्शन मिल जाता है। साथ साथ में अगर आप इस हेड को निकाल करके और कहीं और किसी डॉली पे यूज़ करना चाहते हो, किसी ट्रैक पे यूज़ करना चाहते हो, तो एक स्टैंडर्ड थ्रेड वाला आपका जो ये आपको हेड मिलता है। अगर आपको इस tripod पे से इस हेड को निकालना है और या फिर कोई दूसरा हेड अटैच करना है या इस हेड को कहीं और अटैच करना है तो वो ईजिली पॉसिबल है। अब फ्लूइड हेड tripod अगर आप लोगों के पास है तो एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ फ्लूइड हेड tripod की ये भी देखी जाती है कि वो कितना ज़्यादा वेटी है, क्योंकि इनको कैरी करना भी ड्यूरिंग दी प्रोडक्शन डिफिकल्ट हो जाता है because fluid head tripods बहुत हैवी होते हैं। इसका जो वेट है tripod का that is only four K G के आसपास, तो लगभग चार किलो के आसपास ये वे करता है, which is kind of very very light weight because मैंने इससे पहले मैनफ्रोटो के भी कुछ tripods यूज़ करे हैं, मैनफ्रोटो के फ्लूइड हेड वाले, वो बहुत ज़्यादा हैवी होते हैं और उनको ट्रैवल करने में ना जान टाइप ऑफ निकल जाती है, बट ये काफ़ी ज़्यादा लाइट वेट है। इसकी ओवरऑल बिल्ड क्वालिटी बहुत अच्छे से इन्होंने डिज़ाइन करी है। एक सबसे अच्छी चीज़ ये है कि इसमें आपको जो है वो थ्री सेक्शन डिज़ाइन देखने को मिलता है, इसी वजह से ये जो है स्प्रेड भी काफ़ी अच्छा हो जाता है। अगर आप इसको प्रॉपरली स्प्रेड करेंगे ज़मीन पे तो ये लगभग टू पॉइंट नाइन फीट तक स्प्रेड हो सकता है और जो इसकी हाइट है वो सिक्स फीट तक एक्सटेंड हो सकती है।
बिल्ड क्वालिटी में यहाँ पे एल्यूमिनियम पाइप्स को यूज़ किया गया है, प्लस प्लास्टिक की जो है वो आपको अटैचमेंट्स मिलते हैं जो कि प्लास्टिक के बने हुए हैं। तो ओवरऑल एक डिसेंट बिल्ड क्वालिटी के साथ में आता है। ऑफकोर्स कार्बन फाइबर नहीं है, कार्बन फाइबर की प्राइसिंग जो है वो थोड़ी बहुत हाई होती है और ये जो है वो एल्यूमिनियम प्लस मेटल का बना हुआ है और ओवरऑल बहुत डिसेंट है अगर आप एक अफोर्डेबल tripod देख रहे हो अपने पर्टिकुलर वीडियो प्रोडक्शन के लिए। इसके साथ साथ मैं मैं एक और tripod इन दिनों में यूज़ कर रहा हूँ जिससे मेरी वीडियो अभी एज ऑफ now role हो रही है, वो डिजिटेक का D T R five two zero B H है। ये एक और you know travel tripod है। अगर आप एक बॉल हेड वाला एक classic light weight travel tripod ढूंढ रहे हो तो I think ये जो ट्रैवल tripod है वो आपका पर्पस डेफिनेटली सॉल्व करेगा। जिस tripod की मैं बात कर रहा था वो tripod ये है। एक बहुत ही फेमस, मेरे ख्याल से डिजिटेक का सबसे ज़्यादा सेल होने वाला tripod होगा। एक अफोर्डेबल tripod है। अगर आप एक कंटेंट क्रिएटर हो, वीडियोग्राफर हो, फोटोग्राफर हो, एक बॉल हेड tripod देख रहे हो जिसका सेंटर कॉलम भी बाहर निकल के लिए स्लाइड होता हो, तो I think एक सबसे best tripod to keep in your bag अगर आप एक कंटेंट क्रिएटर, वीडियोग्राफर, फोटोग्राफर और एक फिल्म मेकर हो। ये काफ़ी लाइट वेट tripod है। बेसिकली ये ट्रैवल कैटेगरी के अंदर आता है और इस, इस tripod को मैंने जो है अभी वापस नया परचेज़ किया है, बट मैं ऑलरेडी पहले से ही लगभग तीन साल से इस tripod को ऑलरेडी यूज़ कर रहा हूँ। मेरा जो पुराना tripod था वो लगभग मेरे साथ में तीन साढ़े तीन साल चला, फिर उसका बॉल हेड थोड़ा लूज़ हो गया था, that's why I bought a new one. और ये एक वैल्यू फॉर मनी tripod है because of around six thousand rupees की कॉस्ट करता है ये। और इसमें आपको जो है वो टोटल हाइट मिल जाती है सिक्स फीट्स की। ये लगभग सिक्स फीट्स तक एक्सटेंड हो सकता है इसके सेंटर कॉलम को निकालने के बाद में, तो लगभग मेरी हाइट क्रॉस कर जाएगा, इतना बड़ा ये हो जाता है। आपको एक बॉल हेड मिलता है जो कि 360 डिग्री रोटेट कर सकता है लाइक this, plus जो है वो आपका ये आ, इस तरीके से पैनिंग और टिल्टिंग दोनों कर सकता है। बहुत अच्छा tripod है, इसकी जो बॉल हेड की क्वालिटी है वो भी बहुत अच्छी है और I think एक one of the recommended tripod है अगर आप एक स्टार्टर हो, photographer as in beginner photographer हो और looking for a good quality tripod जो कि लंबा चले। I think this is a great choice to have in your bag. अब नाउ इस tripod की बिल्ड क्वालिटी की बात करूं, बहुत अच्छी बिल्ड क्वालिटी है। ऑफकोर्स ये एल्यूमिनियम का बना, कार्बन फाइबर का नहीं है, बट काफ़ी ज़्यादा सॉलिड फील होता है। सबसे अच्छी बात यह है कि पूरा फोल्ड हो सकता है और पूरा ट्रैवल सेंट्रिक बना हुआ है। तो अगर आप ट्रैवलिंग करते हो, ट्रैवलिंग के लिए looking for a light weight tripod, then this is a great solution. इसका जो वेट है लगभग 900 ग्राम के अंदर फॉल करता है और एक अच्छी बात यह है कि ये मोनोपॉड भी बन सकता है। तो अगर आप इसे मोनोपॉड बनाना चाहते हो, यहाँ से जो इसका ये वाला लेग है वो इस तरीके से बाहर निकल जाता है। अगर मैं इसको निकालूँ काइंड ऑफ दिस, ऐसे रोटेट होकर के पूरा बाहर आ जाएगा और आपका बॉल हेड भी यहाँ से निकल जाएगा और बॉल हेड निकल करके और आप इसको यहाँ अटैच कर सकते हो, देन ये आपका एक मोनोपॉड भी हो जाएगा। तो इसे two in one travel tripod बोलते हैं। अगर आप इसको एज एन मोनोपॉड यूज़ करना चाहो मोनोपॉड यूज़ कर सकते हो, और अगर आप एज एन इसे tripod यूज़ करना चाहो तो tripod यूज़ कर सकते हो। अगेन ये काफ़ी वर्सेटाइल tripod है, फोटोग्राफी, वीडियोग्राफी और किसी भी टाइप के सिचुएशन में अगर आप इसे यूज़ करना चाहते हो तो डेफिनेटली आप इसे ट्राई कर सकते हो। दोनों ही tripods के लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में ड्रॉप कर दूंगा। अगर आप दोनों tripods देख रहे हो अपने किसी भी पर्पज़ के लिए, अगर आप वीडियो के लिए देख रहे हो तो I would recommend कि आप जो है वो वीडियो फ्लूइड हेड tripod को ट्राई करो। और अगर आप एक वर्सेटाइल tripod देख रहे हो ट्रैवलिंग के लिए तो I think photo video के लिए this tripod is also good to have in your bag. तो आप जाकर के जरूर चेकआउट करना। वीडियो पसंद आए तो कमेंट करके जरूर बताइए। Thank you so much guys for watching this video. Stay tuned and keep shooting.